Hello everyone, welcome to my channel. आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। हेलो फ्रेंड्स, मैं शेखर सक्सेना आप सभी का अपने चैनल सक्सेस में हार्दिक स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, यदि आप मेरे चैनल पर अभी नए जुड़े हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, जिससे आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले प्राप्त हो सके। ओके फ्रेंड्स, आशा करता हूं कि आज जो मैं शिक्षण योजना आपके लिए लेकर आया हूं वो आपको पसंद आएगी और साथ ही साथ यह योजना आपके लिए फ्यूचर में हेल्पफुल भी रहेगी। सो फ्रेंड्स, चलते हैं आज की शिक्षण योजना में। यह योजना class6 के लिए है। इसका subject English, topic thedonkeyandthedog, lesson 4, time 40 minute. Learning outcomes, children are able to read and understand the story. The students are able to give answers of the questions based on the text. Teaching learning material, textbook, chalk, blackboard. Teaching learning process, इसमें 3 कॉलम हैं, steps, time, method of assessments. Steps में first point in the beginning, शिक्षक छात्रों से कुछ प्रश्न पूछते हैं, इसकी समय अवधि है 5 मिनट। मेथड ऑफ असेसमेंट छात्रोत्तर। जैसे कुछ पालतू पशुओं के नाम बताइए, गाय, भैंस, कुत्ता, बकरी, घोड़ा, बैल आदि। क्या सभी पालतू पशु हमारे लिए एक प्रकार का ही काम करते हैं? नहीं। क्या सभी पशुओं का खान-पान, रहन-सहन तथा व्यवहार एक समान होता है? नहीं। सभी पशु या व्यक्ति एक समान काम या व्यवहार क्यों नहीं करते हैं? समस्यात्मक। बच्चों, आज हम आपको एक ऐसी कहानी सुनाएंगे जिसे सुनकर आप यह बता पाएंगे कि सभी लोग एक समान व्यवहार क्यों नहीं करते हैं। सेकंड पॉइंट, ड्यूरिंग टीचिंग। आज की कहानी का नाम है thedonkeyandthedog. इसकी समय अवधि है 20 मिनट। शिक्षक छात्रों को शुद्ध उच्चारण में पाठ पढ़ाते हुए कहानी का अर्थ समझाएंगे तथा छात्र उसे साथ में दोहराते जाएंगे। विषय वस्तु पर शिक्षक छात्रों से चर्चा व प्रश्नोत्तर भी करते जाएंगे, जिनका छात्र व्यक्तिगत अनुभवों के आधार पर उत्तर देंगे। पाठ की पूर्णता के पश्चात शिक्षक छात्रों से हिंदी में पाठ की कहानी सुनाने को कहेंगे तथा उनकी प्रशंसा व उत्साहवर्धन करेंगे। पाठांत शब्दार्थों के अतिरिक्त शब्दों का अर्थ शिक्षक श्यामपट्ट पर लिखेंगे तथा छात्र अपनी संचिका में उच्चारण अभ्यास करते हुए लिखेंगे।
शिक्षक आवश्यकता अनुसार दीक्षा ऐप का प्रयोग करेंगे। Third point, end of teaching, इसकी समय अवधि है दस मिनट। शिक्षक छात्रों से प्रश्नों द्वारा उनका आकलन करेंगे। How did the washerman show his love for the dog? धोबी उसे गोद में उठाकर घर में ले जाता था। Seeing this what did the donkey want? गधा भी घर में जाना चाहता था। For this what did the donkey do? गधे ने कुत्ते की तरह व्यवहार किया। What did the washerman say to donkey? तुम कुत्ते से अलग हो और तुम्हें उसकी नकल नहीं करनी चाहिए। होमवर्क, छात्र सभी सभी छात्र घर पर अपने परिवारजनों से उनकी पसंद व नापसंद के विषय में चर्चा करेंगे व कक्षा में आकर बताएंगे कि उनकी आदतें, स्वभाव, पसंद किस तरह अलग है। अपकमिंग टीचिंग प्लान, अभ्यास कार्य की पूर्णता के पश्चात वर्कशीट तथा नए पाठ हेतु योजना निर्माण करना। Black board work, lesson for the donkey and the dog. Word meaning, wash धोना, कैरीड ले गया, यूज्ड टू परिचित या अभ्यस्त, जंप कूदना, थॉट सोचा, फर्दर आगे, अंडरस्टैंड समझना, डिफरेंट अलग या भिन्न, कॉपी नकल करना, यूनिक अपनी तरह का अकेला या अद्वितीय। ओके फ्रेंड्स, एट लास्ट मैं अब आपसे अनुमति लेना चाहूँगा। इसी तरह की अन्य योजनाओं को देखने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और हाँ फ्रेंड्स, इस वीडियो को आप अधिक से अधिक लोगों में, ग्रुप में शेयर ज़रूर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।
फ्रेंड्स, यदि आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करें। Thank you.